हेलो बच्चों, तो आप सभी कैसे हैं कमेंट में लिखकर हमें बताएंगे। तो अब हम चलते हैं क्वेश्चन सीरीज वार्षिक परीक्षा में आने वाले कुछ संभावित प्रश्न हैं जिसके बारे में आज हम परिचर्चा करेंगे और आप अपने माइंड को अच्छी तरह सेट कर लेंगे और कॉपी और पेन को भी लेकर बैठ जाएंगे ताकि आपको इसको क्वेश्चन को आंसर नोट करने में कोई परेशानी ना हो। और यह एक प्रकार का नोट्स है जो आपको परीक्षा में एनुअल एग्जाम में आने वाले प्रश्नों को हल करने में सहूलियत प्रदान करेगा। तो चलते हैं क्लास थ्री के हिंदी सब्जेक्ट के कुछ महत्वपूर्ण Question Answer हैं जिसके बारे में आज परिचर्चा करते हैं, तो उसी की ओर चलते हैं। ध्यान देंगे बच्चों, तो देखेंगे फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपका कि निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दीजिए, यानी कि जो नीचे लिखे हुए प्रश्न हैं उसके उत्तर हमें प्राप्त करना है। तो फर्स्ट प्रश्न की ओर ध्यान देंगे। जैसा लिखा गया है कि सरसों के फूल कब खिलते हैं, तो हम समझते हैं कि जैसा कि अभी मौसम चल रही है, यानी जनवरी से फरवरी के बीच में अक्सर सरसों के फूल खिल जाते हैं। तो हम देखेंगे कि सरसों के फूल शरद ऋतु में खिलते हैं। शरद ऋतु यानी जाड़े के मौसम में सरसों के फूल खिलते हैं। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन आपका ये रहा कि मामा जी ने आनंद को क्या गिफ्ट दिया था। तो ये आपका क्वेश्चन जो है वो according to book in syllabus, syllabus के अनुसार आपके पुस्तक के अनुसार आंसर को यहाँ पे मेंशन किया गया है। तो मामा जी ने आनंद को एक सुंदर सा खिलौना गिफ्ट दिया। तो ध्यान देंगे बच्चों, क्या मामा जी ने गिफ्ट दिए? सुंदर सा खिलौना, जैसा कि आपको यहाँ पे आंसर में मेंशन किया गया है। तो चलेंगे इसके अगले क्वेश्चन की ओर, ध्यान देंगे, यानी नेक्स्ट क्वेश्चन ग कि समाचार के मुख्य कौन-कौन से साधन हैं जिससे हम लोग समाचार प्राप्त कर पाते हैं अपने अगल-बगल क्षेत्रों के, देश विदेश प्रदेश को। तो देखेंगे कि समाचार के मुख्य साधन जो हैं वो फर्स्ट क्या है, समाचार पत्र है, सेकंड में रेडियो है और थर्ड में आपके जो है वो टेलीविज़न है। तो इस प्रकार के हमारे समाचार के मुख्य साधन समाचार पत्र, रेडियो और टेलीविज़न हैं। तो चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन आपका यहाँ पे घ की ओर ध्यान को आकर्षित करेंगे कि दरवाजे, घर के दरवाजे से किसने आवाज़ लगाई। तो ध्यान देंगे आपका ये अकॉर्डिंग टू लेसन, यानी लेसन के अनुसार ही इस आंसर को मेंशन किया गया है यहाँ पे कि घर के दरवाजे से भिखारी ने आवाज़ लगाई। तो हम इसे भिखारी पर यहाँ पे परफेक्ट फोकस कर रहे हैं। तो देखेंगे इसके अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन क्या है, ध्यान देंगे बच्चों अगले क्वेश्चन यानी अंगा क्वेश्चन जिसे हम लोग कहेंगे कि मुंह धोने कौन जा रहा था, यानी अकॉर्डिंग टू लेसन, लेसन के अनुसार ये सारे क्वेश्चन बन रहे हैं। तो देखेंगे कि मुंह धोने भेड़िया दादा जा रहा था, यानी भेड़िया ने कुछ खा कर रखी थी और वही जो है मुंह धोने के लिए जा रहा था। तो चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन आपका ये रहा चार क्वेश्चन नंबर, जैसा कि यहाँ पे दिख रहा है कि दोनों अपनी बात लेकर किसके पास पहुँचे, यानी कि दोनों अपनी बात लेकर के किसके पास पहुँचे थे अकॉर्डिंग टू लेसन। तो दोनों अपनी बात को लेकर के किसके पास पहुँचे, बिल्ली के पास पहुँचे, जैसा कि हम यहाँ पे आपके ध्यान को आकर्षित किया। तो अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे, छह नंबर क्वेश्चन की ओर ध्यान देंगे। किशोर को किसकी ओर से इनाम दिया गया, यानी जो किशोर था उसको इनाम जो दिया गया था वो किसके तरफ से दिया गया था। तो इसके उत्तर की ओर चलेंगे। किशोर को राष्ट्रपति के द्वारा इनाम को दिया गया, यानी कि परफेक्ट आंसर इसमें राष्ट्रपति है जिसपे हम लोग फोकस किए। तो चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन के लिए बने रहेंगे आप। हाँ तो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए ये फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है, ध्यान देंगे कि समान अर्थ वाले शब्दों को मिलाओ। देखेंगे यहाँ पे कि जो समान अर्थ वाले शब्द हैं उसको मिलाना है, तो कैसे मिलाते हैं या बनाते हैं। तो आनंद, आनंद को और हम लोग किस शब्द से जानते हैं, तो खुशी से भी जानते हैं। चलेंगे आरंभ, आरंभ को हम लोग क्या करते हैं, शुरू के नाम से भी जानते हैं। सहायता मदद के नाम से हम लोग समझते हैं। आग को अग्नि के नाम से भी जाना जाता है और रास्ता को मार्ग के नाम से भी जाना जाता है। तो चलेंगे इसके अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में क्या है, सिक्स नंबर क्वेश्चन की ओर ध्यान देंगे कि दो दो पर्यायवाची शब्द लिखें, यानी कि पर्यायवाची शब्द लिखना है कितने, दो दो। तो यहाँ पे थोड़ा सा देखेंगे पर्यायवाची में एक यह यहाँ पे मिसप्रिंट हुआ है, जिसे ध्यान देंगे कि फर्स्ट क्वेश्चन इसमें क्या है, राजा। राजा को हम लोग पर्यायवाची शब्द क्या बुलाते हैं, तो एक फर्स्ट है सम्राट और सेकंड में आपका है शासक। तो इसी प्रकार से सेकंड क्वेश्चन की ओर चलेंगे। दुर्गा, दुर्गा को हम लोग पर्यायवाची शब्द में क्या कहते हैं, तो देखेंगे दुर्गा को हम लोग भवानी के नाम से भी जानते हैं, चंडिका के नाम से भी जानते हैं। तो इसी प्रकार से अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे। अगले क्वेश्चन आपका ये है झूठ। झूठ, तो झूठ को हम लोग और किस नाम से जानते हैं, तो झूठ को हम लोग असत्य के नाम से जानते हैं, मिथ्या के नाम से जानते हैं। तो इस प्रकार से अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे।
अगले क्वेश्चन आपका ये रहा अपना। तो अपना को हम लोग आत्मीय के नाम से जानते हैं। आत्मीय मीन्स अपना होता है, निजी मीन्स भी अपना होता है। तो ठीक इसी प्रकार से अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे। रोना, रोना का मतलब होता है आंसू को बहाना या विलाप करना। तो अब चलेंगे इसके अगले क्वेश्चन की ओर। अगले टाइप के क्वेश्चन की ओर आप बने रहेंगे। तो सेवेंथ क्वेश्चन नंबर है, आप ध्यान देंगे, विलोम शब्द लिखें या लिखो, यानी कि उल्टा शब्द लिखना है। तो उल्टा शब्द में सुख का उल्टा दुख आप लिख सकते हैं, अमीर का उल्टा आप गरीब लिखते हैं, और झूठ का सत्य लिखते हैं, और अपना का पराया लिखते हैं। तो इसी प्रकार से रोना का हंसना भी आप लिखते हैं। तो इसके अगले क्वेश्चन की ओर आप चलेंगे। अगले क्वेश्चन यहाँ पे एट नंबर क्वेश्चन, जैसा कि यहाँ पे आपको दिखाया जा रहा है कि लिंग में बदलें, यानी जो यहाँ पे लिंग स्त्रीलिंग है तो पुल्लिंग में बदल देना है, और पुल्लिंग है तो स्त्रीलिंग में बदल देना है। तो ठीक इसी प्रकार से पंडित है तो पंडित को हम लोग पंडिताइन, पंडित पुल्लिंग है, इसका पंडिताइन स्त्रीलिंग बन गया। तो एक खिलाड़ी है, खिलाड़ी जो है वो उभयलिंग है, उसमें स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दोनों होते हैं, इसलिए खिलाड़ी का कोई लिंग नहीं होता है। अगले क्वेश्चन ग नंबर में चलेंगे। घोड़ा, घोड़ा को हम लोग स्त्रीलिंग में घोड़ी के नाम से जानते हैं या घोड़ी कहते हैं। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। बंदरी, बंदरी मीन्स हो गया स्त्रीलिंग, और इसका हम लोग हिंदी में बंदर के नाम से समझते हैं। तो राजा को हम लोग लिंग बदलेंगे बच्चों किस प्रकार? तो राजा को हम लोग लिंग बदलेंगे रानी के अनुसार। चलेंगे उसके अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन के लिए आप बने रहेंगे। तो देखेंगे नाइन्थ नंबर क्वेश्चन कि अपने पाठ्य पुस्तक से एक कविता लिखें। तो आपके पाठ्य पुस्तक में जो भी कविता आए होंगे, जिस लेसन में भी आए होंगे, आप उसे अच्छी तरह से प्रिपेयर कर लेंगे, ताकि आपको एनुअल एग्जाम में आने वाले प्रश्न को हल करने में काफ़ी मददगार साबित हो और अच्छे से अच्छे अंक को प्राप्त करने के लिए आप बने रहें Maa Gayatri Public School के यूट्यूब चैनल की ओर। तो चलेंगे टेंथ नंबर क्वेश्चन की ओर बच्चों। टेंथ नंबर क्वेश्चन आपका ये रहा कि निम्नलिखित शब्दों को बहुवचन बनाओ। निम्नलिखित मीन्स होता है निम्न मतलब नीचे, लिखित मीन्स लिखा हुआ, यानी नीचे लिखे हुए शब्दों को बहुवचन, यानी कि किसे कहते हैं बहुवचन? तो जो दो या दो से अधिक शब्दों को या वस्तुओं को या प्राणियों को बोध कराता है उसे बहुवचन कहा जाता है। तो बहुवचन को हम लोग समझ गए बच्चों। तो अब चलते हैं, हमें बहु बहुवचन को डील करना है। तो बने रहेंगे आप फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। फर्स्ट क्वेश्चन जैसा कि आपको दिखाया जा रहा है, चिड़िया। तो चिड़िया मीन्स एक चिड़िया है, तो एक चिड़िया से अनेक चिड़िया की ओर हम बढ़ेंगे। तो अनेक चिड़िया जैसे कि चिड़िया, जैसे च च हर स्वीकार और ड हर स्वीकार और य आकार चंद्रबिंदु जब लगाएंगे तब जाकर के यह चिड़िया बन जाएगा। तो ठीक इसी प्रकार से चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आपका है बच्चा। तो बच्चा को हम लोग देखेंगे जब बच्चे हो जाएंगे, यानी बच्चा मीन्स एक बच्चा है, और जब वे बच्चे हो जाएंगे तो वे एक से अधिक बच्चे हैं, इसलिए वो बहुवचन बन गए। तो ठीक इसी प्रकार से अब है नेक्स्ट घोड़ा। तो घोड़ा मीन्स एक घोड़ा को यह संकेत करता है, तो एक से अधिक घोड़ा के लिए हम लोग घोड़े का प्रयोग करेंगे। तो चलेंगे उसके अगले वीडियो के अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आपका है कि लड़की। तो लड़की मीन्स एक कोई लड़की है और उसे हम लोग एक से अधिक लड़की के लिए लड़कियां का प्रयोग करते हैं बहुवचन बनाने के लिए। तो इसके अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे। अगले क्वेश्चन यानी अंगा नंबर क्वेश्चन पर चलेंगे, बंदर। तो बंदर मीन्स होता है एक बंदर, तो एक बंदर से हमें अनेक बंदर बनाना है तो हम बंदरे लिख सकते हैं। तो ठीक इसी प्रकार से अब हम चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन पर यहाँ पे आप ध्यान देंगे कि निम्नलिखित का परिभाषा दें, यानी इन सभी को परिभाषित करना है, यानी परिभाषा देना है। तो आप अच्छी तरह से अपने नोटबुक और पेन को ले करके बैठ जाएं और इस वीडियो के माध्यम से अपने नोटबुक पर अच्छी तरह से मेंशन कर लें, ताकि आपको आने वाले एग्जाम में अच्छे से अच्छे अंक, अंक को प्राप्ति हो सके। तो चलेंगे इसको फर्स्ट क्वेश्चन की ओर कि संज्ञा। तो संज्ञा हम लोग किसे कहते हैं, इसके बारे में आज परिचर्चा करेंगे और ध्यान देंगे बच्चों। संज्ञा किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान आदि के नाम को संज्ञा कहा जाता है। तो बच्चों ध्यान देंगे, किसी व्यक्ति यानी कि व्यक्ति को, किसी वस्तु को और किसी भी स्थान के नाम को संज्ञा कहा जाता है। जैसे व्यक्ति में आप मान सकते हैं रमेश, महेश, कमलेश, नदेश, बीना, सरस्वती, कमला इत्यादि को। वस्तु में आप मान सकते हैं पेंसिल हो गया, कटर हो गया, रबड़ हो गया, चेयर हो गया। इस तरह से आपके जो भी वस्तु घर में भी हैं, घर में जैसे आपको मान लीजिए पेटिका हो गया जिसे हम लोग पेटी कहते हैं, साड़ी हो गया, पैंट हो गया, शर्ट हो गया, ये सारे वस्तु हो गए। और स्थान की ओर चलते हैं तो जैसे स्थान का मतलब हो गया, जैसे आप अब पटना है, ये स्थान जगह का नाम हो गया, गया हो गया, दरभंगा हो गया, बक्सर हो गया, बनारस हो गया, भोजपुर हो गया, ये सभी स्थान के नाम हैं। तो इस प्रकार से सभी किसी व्यक्ति का या नाम हो या किसी वस्तु का नाम हो या किसी स्थान का नाम हो, वो सभी संज्ञा कहलाते हैं। तो आप ये समझ जाएंगे कि दुनिया के तमाम चीज़ें कोई ना कोई संज्ञा होती है, चाहे वह कोई भी संज्ञा हो, या जातिवाचक हो, व्यक्तिवाचक हो, भाववाचक हो, समूहवाचक हो या द्रव्यवाचक हो, कोई ना कोई संज्ञा ही होता है। तो चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन आपका ये रहा कि सर्वनाम, तो सर्वनाम हम लोग देखिए कैसे समझते हैं, सर्वनाम किसे कहा जाता है। तो जो शब्द संज्ञा के स्थान पर आए, ध्यान देंगे बच्चों कि जो शब्द संज्ञा के स्थान पर आए वह सर्वनाम कहलाता है। तो हम इसको एग्जाम्पल के माध्यम से समझेंगे कि जैसे मोहन पटना जाता है, तो मोहन के बदले में यदि हम वह पटना जाता है कह देते हैं तो वह जो है मोहन के स्थान पर आने वाला शब्द है। तो मोहन के स्थान पर आने वाले शब्द को हम सर्वनाम कहेंगे, यानी वह जो है वो सर्वनाम हो जाएगा, जबकि मोहन जो था वह एक संज्ञा था। तो इस प्रकार से हम समझ सकते हैं कि संज्ञा क्या होगा। जैसे मैं, तुम, आप, वह, यह, ये सब, वे, ये सभी क्या सर्वनाम कहलाएंगे, और इसके बदले में किसी व्यक्ति का नाम हो जाए तो वह संज्ञा कहलाएगा। तो चलेंगे इसके अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन आपका ये रहा विशेषण। तो विशेषण की ओर ध्यान देंगे कि जो शब्द संज्ञा, किसकी संज्ञा, सर्वनाम की विशेषता को बतलाता है वह विशेषण कहलाता है। तो अभी हम थोड़ी सी पहले समझाएं कि संज्ञा कौन है और सर्वनाम किसे कहा जाता है। तो वैसे शब्द जो संज्ञा और सर्वनाम दोनों की विशेषता बतलाएगा वह विशेषण कहलाएगा। जैसे मान लिया जाए कि रमेश मोटा लड़का है, तो अगर रमेश मोटा यहाँ पे जो आ रहा है किसके लिए, रमेश के लिए, तो रमेश जो है वह एक संज्ञा है और संज्ञा को विशेषता कौन बतला रहा है, मोटा है। तो मोटा जो है वह क्या बता रहा है, संज्ञा की विशेषता बता रहा है। तो इस प्रकार के शब्दों को हम सर्वनाम कहते हैं। तो इस प्रकार से मोटा, पतला, मीठा, खाटा, तीता, ये सभी विशेषण कहलाते हैं। तो जो संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बतलाएंगे वो बच्चों क्या कहलाएंगे, कमेंट में लिखकर जरा हमें बताएंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की, देखेंगे अगले क्वेश्चन में आपको ज नंबर क्वेश्चन है। यहाँ पे आपको ध्यान आकर्षित करते हैं कि युवराज कहाँ घूमने गया था। अकॉर्डिंग टू लेसन, आपको लेसन के अनुसार ही इसे उत्तर देना है। तो जीवराज जो है वो मसूरी घूमने गया था। कहाँ घूमने गया था? मसूरी घूमने गया था। अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे, ज नंबर क्वेश्चन की ओर, कि भारत जग का क्या बनेगा। बोल रहा है कि भारत जो है वो जग का क्या बनेगा, तो भारत जग का सिरमौर बनेगा। क्या बनेगा? भारत जग का सिरमौर बनेगा, यानी कि भारत जो है जग का मुकुट बनेगा। सिरमौर मीन्स क्या हुआ बच्चों? मुकुट। क्या बनेगा? मुकुट है। चलेंगे इसके अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन है कि अमन किसका दोस्त था, अकॉर्डिंग टू your book. तो आपके बुक के अनुसार इसे उत्तर देना है कि अमन किसका दोस्त था? आंसू का दोस्त था। जैसा कि यहाँ पे हम आपको ध्यान को आकर्षित करते हैं, किसका दोस्त था बच्चों? आंसू का दोस्त था। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन ट नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे जैसा कि यहाँ पे दिख रहा है टर्न नंबर क्वेश्चन कि जगदीश चंद्र बसु का जन्म कब हुआ था, यानी जगदीश चंद्र बसु का जन्म कब हुआ था बच्चों बताएंगे। इनका जन्म 30 नवंबर अठारह सौ अंठावन ईस्वी में ढाका जिले के फरीदपुर में हुआ था। तो याद रखेंगे बच्चों। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन है कि दमकल की गाड़ी किस रंग की होती है। तो आप देखे होंगे कि आग बुझाने वाले जो हमारे गांवों में कहीं पर आग लग जाती है तो सरकार के द्वारा या प्राइवेट संस्थाओं के द्वारा आग बुझाने वाला एक गाड़ी आती है जिसे हम लोग दमकल समझते हैं। तो उस दमकल का रंग जो है वह लाल होता है। कैसा होता है? लाल होता है। तो चलेंगे इसके अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन में है कि रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, यानी जो खाली जगह है उसे हमें पुटअप करना है। तो खाली जगह है, राज्य दिल्ली के बादशाह के अधीन था। तो कौन सा राज्य दिल्ली के बादशाह के अधीन था बच्चों बताएंगे। आपके लेसन के अनुसार यह, अ, रिक्त स्थानों की पूर्ति करो को पूरा करना है। तो आपको जो है इसमें क्या भरा दिया जाएगा? जम्मू। याद रखेंगे बच्चों, जम्मू जो था वो राज्य दिल्ली के बादशाह के अधीन था। तो बने रहेंगे अगले क्वेश्चन के लिए कि राजा अपनी कहाँ पे रहता था? राजधानी में नहीं रहता था। तो यहाँ पे आप बने रहेंगे, राजा अपनी राजधानी में नहीं रहता था, अकॉर्डिंग टू your book, यानी आपके बुक के अनुसार यह उत्तर है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन है कि सिंह के साथ खाली जगह है और देखना चाहते थे, तो सिंह के साथ जो है वह क्या देखना चाहते थे राजा? तो लड़ाई को देखना चाहते थे। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर कि मकान के ऊपर चढ़ने के लिए कर्मचारी का उप-, कर्मचारी किस चीज़ का उपयोग करते हैं? यानी मकान के ऊपर चढ़ने के लिए कोई कर्मचारी जो है जब आग बुझाने कोई आती है, उस लेसन का ये क्वेश्चन है कि जब मकान के ऊपर में आग लग जाती है तो आग बुझाने वाला कोई संस्था के द्वारा गाड़ी आती है और उसमें कुछ कर्मचारी होते हैं, तो किस प्रकार से छत पर या घर पर चढ़ते हैं? तो सीढ़ियों की सहायता से चढ़ते हैं बच्चों, याद रखेंगे, सीढ़ियों की सहायता से। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगले क्वेश्चन में है कि दमकल की गाड़ी पर पानी का एक होता है, क्या होता है बच्चों बताएंगे कि दमकल की जो गाड़ी आती है उस पर पानी का एक क्या होता है? तो आप सभी जानते होंगे कि पानी का एक टंकी होता है। क्या होता है बच्चों? टंकी होता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर कि प्यासी धरती क्या मांगती है बच्चों, आप बताएंगे जरा कमेंट में करके कि प्यासी धरती जो है वो क्या मांगती है। तो प्यासी व्यक्ति जो, प्यासी धरती जो है वह पानी मांगती है बच्चों, याद रखेंगे। तो बने रहेंगे अगले क्वेश्चन के लिए। अगले क्वेश्चन की ओर देखेंगे, थर्ड नंबर क्वेश्चन यहाँ पे क्या है कि सही कथन पर सही एवं गलत कथन पर गलत का निशान लगाइए। यानी जो कथन स्टेटमेंट यहाँ पे सही है उनके सामने नौ का चिन्ह लगाना है और जो गलत है उनके सामने क्रॉस का चिन्ह लगा देना है। तो फर्स्ट क्वेश्चन की ओर ध्यान देंगे कि पंसारी ने कहा तुम्हारा बात तो चूहे खा गए, ये बिल्कुल सत्य है। आपको अकॉर्डिंग टू लेसन पंसारी ने कहा था कि तुम्हारा बाट जो है कौन खा गए हैं, चूहे खा गए हैं, इसलिए इसे हम लोग नौ का चिन्ह लगा सकते हैं। अगले क्वेश्चन उसी लेसन का कि पंसारी की बात सुनकर फल वाला उससे लड़ने लगा। जी नहीं, फल वाला उससे बिल्कुल नहीं लड़ रहा था, फल वाला तो बिल्कुल प्यारा सा व्यवहार कर रहा था, तो इसलिए आपका फॉल्स हो गया, तो आप क्रॉस का चिन्ह लगा सकते हैं। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन आपका ये रहा ग नंबर क्वेश्चन कि फल वाले के साथ पंसारी का बेटा शहर गया। ठीक उसी लेसन से ये भी क्वेश्चन को पुटअप किया गया है, तो आप ध्यान देंगे कि फल वाले के साथ पंसारी का बेटा शहर गया था, ये बिल्कुल सत्य है क्योंकि उसे शहर घूमने का शौक था, तो यहाँ पे इसको हम लोग राइट कर सकते हैं। अगले चलेंगे अकॉर्डिंग टू लेसन, यानी कि ठीक उसी लेसन का ये भी है। तो चलते हैं कि पंसारी के बेटे को शेर खा गया। जी नहीं, पंसारी के बेटे को शेर नहीं खा गया था, पंसारी के साथ तो उसका बेटा जो है घूमने गया ही था, इसलिए ये बिल्कुल आपका ऑप्शन गलत हुआ। तो चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, यानी अगला नंबर क्वेश्चन है कि पंसारी ने अपनी भूल के लिए फल वाले से क्षमा मांगी। ये बिल्कुल सही है, किसी को भी अगर कोई भूल हो जाती है तो उनसे क्षमा अगले व्यक्ति से मांग लिया जाता है। तो पंसारी ने भी अपनी भूल के लिए किससे, फल सेलर से यानी फल बेचने वाले से क्षमा मांगी थी, तो ये आपका राइट हुआ आंसर। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन चार नंबर क्वेश्चन है कि वृक्ष हमारे जीवन का आधार है। बिल्कुल सही है, क्योंकि अगर वृक्ष नहीं होंगे तो हमें ऑक्सीजन की प्राप्ति नहीं होगी और बारिश भी नहीं होगी, जिसके कारण हमें धरती पर रह पाना मुश्किल हो जाएगा। तो ये बिल्कुल आपका राइट आंसर हुआ। अब चलेंगे छह की ओर। प्रातःकाल वृक्षों के आसपास टहलना लाभदायक नहीं होता है, तो ये बिल्कुल गलत है, लाभदायक होता है, लाभदायक होता है, इसलिए ये आपका ऑप्शंस गलत हैं, तो गलत के क्रॉस का निशान लगाएंगे। प्रातःकाल में जब आप वृक्ष के पास पहुंचेंगे तो वहाँ पे जो है एयर जो है उनकी नीट एंड क्लीन होती है और ऑक्सीजन वहाँ हमें भरपूर मात्राओं में मिलती है, इसलिए प्रातःकाल हमें वृक्षों के आसपास टहलना चाहिए, वह लाभदायक होता है। तो चलेंगे इसके अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन यानी ज नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। पत्तियों द्वारा जल वाष्प छोड़ने के कारण आसपास की वायु गर्म हो जाती है। बिल्कुल सत्य है, कि पत्ती द्वारा जो है वो क्या होती है, एवोपरेशन होता है, जिसके कारण जो है वहाँ के आसपास जो है जलवायु कैसे हो जाते हैं, गर्म हो जाते हैं। बिल्कुल राइट। अगली क्वेश्चन की ओर चलेंगे कि आबादी बढ़ने के कारण वन धीरे धीरे नष्ट होते जा रहे हैं। ये बिल्कुल सत्य है। जैसे जैसे हमारे देश की जनसंख्या जो है वह बढ़ रही है तो क्या हो रहा है, वन जो है धीरे धीरे कट करके और कम हो रहे हैं। क्यों? क्योंकि वन में लकड़ी होती है और लकड़ी हमारे जीवन में काम आने वाले चीज़ है, जैसे फर्नीचर बनाना हो गया, कुर्सी, मेज, टेबल, ये सभी बनाना हो गया। लकड़ी के हम लोग ईंधन के रूप में भी प्रयोग करते हैं। तो इस प्रकार से लकड़ी का कटान कटाव किया जा रहा है। तो चलेंगे इसके अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन क्या है कि वृक्ष हमारे मित्र नहीं है। ये बिल्कुल क्या है, गलत आंसर है, क्योंकि वृक्ष हमारे मित्र हैं। अगर वृक्ष नहीं होंगे तो हमें धरती पर जीना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि हमें ऑक्सीजन की प्राप्ति नहीं होगी और वर्षा भी नहीं होगी और वायु वायुमंडल जो है वो बिना वृक्ष के संतुलित नहीं रह पाएंगे। तो इसलिए ये आपका ऑप्शन कट ऑफ हो गया, गलत है। अब चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर ध्यान देंगे। अगले क्वेश्चन यहाँ पे क्या है, मिलान कीजिए, यानी मिलान कीजिए का मतलब कि सही रूप उसका लिखिए कि क्या है। तो जो कभी नहीं मरता है, जो कभी मरेगा ही नहीं तो वो अमर है, इसलिए हम लोग इसे अमर कहेंगे। जो मिठाई बनाता है, तो अक्सर आप देखते होंगे कि आपके मार्केट में मिठाई बनाने वाले कुछ लोग होते हैं, उन्हें हम लोग हलवाई के नाम से जानते हैं, हलवाई। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर कि जो किसी से न डरे उसको हम लोग निडर कहते हैं, जो किसी से नहीं डरता है। तो अगले क्वेश्चन की ओर बने रहेंगे कि जो परिश्रम करता है वह क्या कहलाएगा, तो वह परिश्रमी कहलाएगा। और अगले क्वेश्चन क्या है कि जिसके माता पिता न हो उसको हम लोग क्या कहते हैं, तो जिसके माता पिता नहीं होते हैं उसको हम लोग अनाथ कहते हैं। तो इस प्रकार से आपका हिंदी थ्री क्लास के हिंदी के क्वेश्चन श्रृंखला समाप्त होता है। तो बने रहें अगले वीडियो को नोटिफिकेशन को प्राप्त करने के लिए Maa Gayatri Public School के यूट्यूब चैनल को Subscribe कर दें और लाइक कर दें, अपने अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दें ताकि अपने दोस्तों को भी नोटिफिकेशन मिलता रहे। धन्यवाद।